बिना पेंट करे भी आप DIY तैयार कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में मैं ऐसा DIY तैयार करके दिखाऊंगी जो कल मैंने प्लांटर बनाया था उसमें कटिंग लगा के दिखाऊंगी और मेरे सभी जो तेल के डब्बों से प्लांटर बने हैं वो भी दिखाऊंगी और एक नर्सरी का आपको लास्ट में थोड़ा सा विजिट भी करवाऊंगी। नमस्ते फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? I hope आप अच्छे होंगे, मैं भी ठीक हूँ। तो ये वाला जो DIY मैंने पिकॉक बनाया था कल की वीडियो में दिखाया था और इसमें आज मैं कटिंग लगाने वाली हूँ। कल इसका जो पेंट था वो अच्छे से सूखा नहीं हुआ था और ये वाला मेरे हार्पिक के बोतल से DIY बना हुआ है। आज की इस वीडियो में मैं ये तेल का ही डब्बा है, इसको बिना पेंट करे हुए सिर्फ थोड़ा सा ही कट करके बिल्कुल ही ईजी तरीके से आप प्लांटर बना सकते हैं और आप देखना बहुत ही प्यारा प्लांटर बनने वाला है। और ऐसे मेरे पांच प्लांटर हैं तो उनको आपको नेक्स्ट वीडियो में दिखाऊंगी मैं कहाँ पे उनको एडजस्ट कर रही हूँ। आज की इस वीडियो में मैं ये प्लांटर बनाऊंगी और इसमें कटिंग लगाऊंगी। दोनों में मैं कटिंग लगा रही हूँ और इनको मैं टेरिस पे रखूँगी और कहाँ पे रखूँगी वो नेक्स्ट वीडियो में देखना। अभी आप प्लांटर देखो और लास्ट में आपको एक नर्सरी का विजिट भी करवाती हूँ जो हमारे बिल्कुल ही पास में है, यानी यहाँ से सिर्फ दस मिनट का ही रास्ता लगता है, वो बिल्कुल ही हमारे आसपास है। तो उसका विजिट भी करवाऊंगी। तो देखो आपको ऐसे कट करना है, जो ये दो दो लीटर के ऐसे तेल के डब्बे आते हैं इनको कट करें। तो ये देखो ये हार्पिक की बोतल से मैंने बनाया था, इसमें मैंने मार्कर रखे हुए हैं। अभी क्या कर रही हूँ, बिना पेंट करे ही मैं मार्कर से इसका फेस बना रही हूँ। तो आप देखना ये मैंने अपने प्लांटर की आंखें बना रही हूँ, ये आईब्रो बना दी। ये जो परमानेंट मार्कर होते हैं ये बेस्ट रहते हैं। अगर आपके पास पेंट वगैरह ना है और आप पेंट नहीं करना चाहते और फेस वगैरह बनाने के लिए, चाहे वो बोटल्स हो, चाहे ऐसे कैन हो, चाहे डब्बे हो, कुछ भी हो, आप उन पे फेस बनाते हैं तो ये मार्केट से ले आए। ये पंद्रह रुपये का एक मिलता है, बुक सेलर पे आपको मिल जाता है। इसमें बहुत सारे कलर आते हैं, ब्लैक आता है, ग्रीन, ब्लू और भी बहुत सारे कलर आते हैं, रेड भी आता है। तो रेड और ब्लैक तो आप परमानेंट रख ही सकते हैं क्योंकि ब्लैक से आंखें होती हैं और लिप्स वगैरह होती हैं जो वो रेड से बनाते हैं। तो दो कलर आप ला के रख सकते हैं और अपने गार्डन में कोई भी DIY तैयार करना हो बिना पेंट के तो उससे आप फेस वगैरह बना सकते हैं। तो ये मैंने इसकी आंखें बना दी। वैसे इस तरह के प्लांटर मैंने और भी बहुत सारे बनाए हैं। ये जो प्लांटर बन रहा है ये बिल्कुल ही इजी तरीके से बन रहा है, यानी इस पर कुछ नहीं करना, सिर्फ आपको कट करना है और ऐसा फेस दे देना है। अभी मैं इसको देखो आंखें इसकी बन गई तो आप देख ही रहे हो ये एलिफेंट लुक में आएगा, या फिर आप बोल सकते हो गणेश जी जो महाराज होते हैं उनका भी ऐसा ही लुक आता है। तो ये देखो मैं इसको ऐसे थोड़ा सा DIY कर देती हूँ। तो ये बिना ही पेंट किया हुआ मेरा DIY तैयार हो गया।
और इसमें मैं कौन सी कटिंग लगाने वाली हूँ वो भी आप देखना। तो मैं इसको टेरिस पे ही यूज करूँगी और इनको हैंग करने वाली हूँ। तो फ्रेंड्स, ऐसे DIY आप घर पे तैयार कर सकते हैं बिना ही पेंट करे। ये ऐसे ही दो दो लीटर के कबाड़ में दे देते हैं तो कोई फ़ायदा नहीं होता है। इसमें बहुत सारी मिट्टी आ जाती है, इसमें प्लांट्स भी लग जाते हैं। मेरे पहले भी बहुत सारे ऐसे प्लांटर मैंने यहाँ टेरिस पे भी और नीचे भी हैंग किए हुए हैं। तो उनमें मैंने जेड प्लांट लगाया है, किसी में मैंने पर्पल हार्ट लगाया है। तो वो पर्पल हार्ट वाला जो नीचे था और जो मेरा एक जेड प्लांट का था वो भी मैं छत पे ही यूज करने वाली हूँ। तो फ्रेंड्स, अब मैं आ गई हूँ टेरिस पे और ये देखिए ये मेरा प्लांटर तैयार हो गया है। इसमें मैं कटिंग लगाने वाली हूँ। यहाँ पे मैंने दो जगह छेद कर लिए हैं। अभी हम इसमें लगाएंगे कटिंग और मेरा जो कल वाला प्लांटर था उसमें भी मैं कटिंग लगाऊंगी। ये कटिंग लिए है मैंने अपने नीचे जो गार्डन है वहाँ से। तो ये पर्पल हार्ट प्लांट है। पर्पल हार्ट बहुत ही जल्दी लग जाता है, दस पंद्रह दिन के अंदर इसकी कटिंग लग जाती है। अभी मैं इनके लिए मिट्टी तैयार करती हूँ। तो मैंने बालू मिट्टी ली है। बालू मिट्टी में मैं खाद मिला रही हूँ। खाद आप देख सकते हो, ये छोटी-छोटी जो गोबर के उपले होते हैं वो मैंने रखे हुए थे टुकड़ों में और उन्हों को ही तोड़ के मैं इस मिट्टी में मिला रही हूँ। अगर आपके पास वर्मी कंपोस्ट है या कोई भी खाद है वो आप मिला सकते हैं। तो ये मैंने गोबर की खाद ही मिलाई है। तो फ्रेंड्स, ये बालू मिट्टी है, ये सॉफ्ट होती है बिल्कुल। इसमें अगर आप कोई भी खाद मिला के कोई भी अगर प्लांट्स की कटिंग लगाएंगे तो इजीली लग जाती है। और जेड प्लांट तो इसमें बहुत ही फास्ट चलता नहीं है, दौड़ता है। यानी छोटी सी कटिंग भी अगर आप लगा देते हैं तो दस पंद्रह दिन के अंदर आपकी कटिंग आराम से लग जाती है। तो फ्रेंड्स, अभी मैं इन जो मेरे ये प्लांटर हैं इनमें भर लेती हूँ मिट्टी और मिट्टी भरने के बाद आपको दिखाती हूँ कटिंग में कैसे लगाती हूँ। अगर आपको भी ये प्लांटर बनाने हैं तो प्लांटर बनाने के बाद इनमें छेद अच्छे से ज़रूर कर लें और छेद के ऊपर अगर आप कोई कपड़ा लगाना चाहते हैं तो वो लगा सकते हैं। उसके बाद आप मिट्टी भरे। कपड़ा सूती होना चाहिए और छनछना होना ही चाहिए, यानी उसमें से पानी निकलना चाहिए। ये नहीं है कि मोटा कपड़ा लगा दिया और पानी का होल बिल्कुल ही बंद हो जाए, पानी निकले ही ना। तो फ्रेंड्स, ये मिट्टी मैंने इसमें भर दी है और कटिंग लगाना भी बताऊंगी। मैंने बहुत सारे प्लांट की कटिंग भी लगाई है और मेरी कटिंग वो बारह दिन के अंदर ही लग भी चुकी है। मैंने अपडेट भी दिखाया है, लगा के भी दिखाई है। तो कटिंग लगाने का यही तरीका होता है, नीचे नीचे की दो पत्तियों को हटा दो, जहाँ से नोड एरिया होते हैं वहाँ पे दो पत्तियों को हटा के फिर ही लगाना चाहिए, फिर इसमें अच्छे से रूट्स आएंगी। तो इसमें ना तो मैं एलोवेरा लगा रही हूँ, ना कोई रूटिंग हार्मोन्स लगा रही हूँ। कटिंग बिल्कुल ही आसान तरीके से ऐसे लगा रही हूँ। तो फ्रेंड्स, ये जो पिकॉक वाला DIY मैंने कल तैयार किया था, अगर आपने नहीं देखा है तो आप कल वाली वीडियो पे विजिट ज़रूर करें, मैंने कैसे बनाया है। और आपको एक बात और बताती हूँ, अगर आप पेंट को परमानेंट चाहते हैं तो आप ऑयल पेंट ही यूज करें। जो तारपेन का तेल मिला के जो पेंट करते हैं, जो हम खिड़कियों दरवाज़ों पे करते हैं, जो परमानेंट होता है वो ही पेंट करें। ये वाला पेंट थोड़े दिन के लिए उतर जाता है। ये मैंने एक्रेलिक कलर ही किया था, ये थोड़े दिन ही रहता है और ज़्यादा दिन टिक नहीं पाता है। बस ये है कि अगर आपको थोड़ा बहुत पेंट करके इंडोर में रखना है तो आप ये वाला पेंट कर सकते हैं, बट ये परमानेंट नहीं होता है। अभी ये जो मैंने दूसरा जो प्लांटर तैयार किया है बिना पेंट के ही मेरा DIY जो तैयार हुआ है, उसके ऊपर मैं थोड़ा सा डेकोरेट भी कर देती हूँ। तो ये मैंने अपने सूट ही था मेरा, ऐसा कपड़ा था, उसका मैंने ये ऐसे कट करके और इसके ऊपर मैं बांध दूंगी। तो ऐसे प्लांटर मैंने पहले भी बहुत सारे बनाए हुए हैं और उनको ऐसे ही डेकोरेट किया हुआ है। तो देखो आपको क्या करना है, आपको ऐसे डबल करना है। कोई भी आप कपड़ा ले सकते हैं या अगर आपके पास कोई लेस वगैरह है वो भी ले सकते हैं। ये ऊपर थोड़ा सा बांधने से थोड़ा सा डेकोरेट भी हो जाएगा और इसका जो लुक है वो एलिफेंट लुक आएगा और बहुत ही प्यारा दिखने वाला है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये ऐसे मैं इसको बांध रही हूँ और बांधने के बाद ये बहुत ही प्यारा दिखेगा। तो देखना ये कितना सुंदर बन गया है। ये फालतू कपड़ा मैं इसको कट कर रही हूँ। तो आप ऐसे अगर कोई भी प्लांटर हो उसके ऊपर अगर आपके पास ऐसे कोई रेड, कोई पिंक कलर का कोई भी कपड़ा हो, कोई लेस हो, कोई सिल्क का कपड़ा हो तो बहुत ही प्यारा लगता है। तो फ्रेंड्स, मिट्टी तैयार करते समय आप इसमें कोई खाद मिलाएं, आप इसमें वुड ऐश भी मिला सकते हैं, आप इसमें कोई फंगिसाइड भी मिला सकते हैं। फंगिसाइड नहीं है तो आप थोड़ा बहुत हल्दी का भी यूज कर सकते हैं, बट मेरे को पता है मेरा प्लांट इसमें आराम से चल जाएगा, कोई फंगस का अटैक नहीं होएगा। और मैं जो मिट्टी तैयार करती हूँ बिल्कुल ही सस्ते में तैयार करती हूँ। तो फ्रेंड्स, मेरे चैनल पे बहुत सारी ऐसे वीडियो हैं जिसमें मैंने कचरे में ही पौधे लगा दिए और मेरे लग भी गए, यानी कचरे में भी गार्डनिंग मैं कर लेती हूँ। तो फ्रेंड्स, कोई फंगस का या कोई किसी चीज़ का कोई दिक्कत नहीं होती है। तो फ्रेंड्स, अगर आपके पास किचन वेस्ट भी पड़ा हो तो उसमें भी आप गार्डनिंग कर सकते हैं। थोड़ी सी मिट्टी मिला के उसमें भी आप कोई भी पौधा लगा दें, आराम से आपका चल जाएगा। तो फ्रेंड्स, कटिंग भी मैं बिना रूटिंग हार्मोन्स के लगा रही हूँ। तो फ्रेंड्स, अगर इसमें जेड प्लांट लगाएंगे तो वो भी अच्छा लगेगा। आप कोई भी सर्दियों में आगे नेक्स्ट में कोई भी फ्लावर वाला प्लांट लगाते हैं वो भी अच्छा लगेगा। वैसे तो ये पर्पल हार्ट भी फ्लावर वाला प्लांट है। तो फ्रेंड्स, मेरे जो सभी जो ऐसे दो दो लीटर के Oil Cane के जो प्लांटर हैं सभी को मैं एक दीवार पे ही हैंग करने वाली हूँ। सामने आप देख रहे हो जो पाइप के टुकड़े हैं उनको मैं हटाने वाली हूँ, लेकिन वो नेक्स्ट वीडियो में दिखाऊंगी। अगर आज ही मैं सारा कुछ दिखा दूंगी तो आप बोर हो जाएंगे और बहुत ही बड़ा वीडियो हो जाएगा। इसलिए यहाँ तक मैंने सिर्फ ये आपको DIY दिखाया है और ये कटिंग लगाई है। तो फ्रेंड्स, एक ये प्लांटर है, ये मेरा नीचे छोटा सा गार्डन है उसमें हैंग किया हुआ था और इसको भी मैं दीवार पे ऐसे हैंग करूँगी। तो आप नेक्स्ट वीडियो देखना मैं कैसे कैसे अपनी दीवार को डेकोरेट करती हूँ। सभी जो Oil Cane के प्लांटर हैं मैं छत पे उठा के ले आई हूँ और इसका जो कलर है थोड़ा सा फीका हो गया था तो मैं फिर से इसको कर देती हूँ। तो फ्रेंड्स, मेरे को दीवार पे सभी प्लांट को हैंग करना है, थोड़ा सा डेकोरेट करना है। जो पाइप वगैरह थे जो इसमें मोस रोज लगी हुई थी उनको हटा के दूसरी जगह लगाना है, वो आपको नेक्स्ट वीडियो में दिखाऊंगी। लेकिन ये वाला जो काम है मैं आज ही शाम को करने वाली हूँ और मेरे हस्बैंड है थोड़ी सी हेल्प कर देते हैं, वो प्लांट्स में पानी वानी डाल देंगे अभी। तो फ्रेंड्स, सुबह मैं एक नर्सरी में विजिट करके आई हूँ, थोड़ी सी झलक उसकी भी आपको दिखा देती हूँ। तो फ्रेंड्स, ये वाली जो लक्ष्मी नर्सरी है ये अभी सेक्टर तेरह में जो ग्रीन बेल्ट है वहाँ पे है, जो बीपीएस वाला रोड है वहाँ उसी रोड पे ये नर्सरी है। पहले ये मैम गेट पे थी। तो इसमें मैंने विजिट किया है, दो मिनट का ही वीडियो है, आप देखना। इसमें प्लांट्स मैं जल्दी जल्दी आपको दिखा देती हूँ। तो जा, जाते टाइम मैंने जल्दी जल्दी यहाँ पे थोड़ा सा कैप्चर कर लिया है। वैसे मैं फिर कभी यहाँ पे अच्छे से विजिट करके दिखाऊंगी और अच्छे अच्छे आपको प्लांट्स दिखाऊंगी। तो ये थुजा हो गया, बहुत सारे प्लांट्स यहाँ पर हैं, ये आप देख सकते हो। ये पाम का प्लांट चाइना पाम है, ये यहाँ धूप में रखे हुए हैं। ये इंडोर वाले प्लांट है, युक्का हो गया, थुजा हो गया, ये चाइना पाम हो गया और यहाँ पे कुछ हिबिस्कस हैं, कुछ गुड़हल हैं। तो वहाँ दूर तक ये नर्सरी है। तो आपको अगर प्लांट्स लेना है, यहाँ सेक्टर तेरह से है, ये साइकस हो गया, तो आप ले सकते हैं। बिल्कुल ही मेन रोड पे है। अगर आप इधर उधर हैं, आसपास हैं तो वो भी ले सकते हैं। तो ये बोगनविलिया हो गए, ये दो सौ रुपये में दे रहे हैं, मैंने पूछा था इनका रेट। और ये श्यामा तुलसी हो गई, तुलसी तो बहुत सारी हैं। और ये देख सकते हो बहुत सारे प्लांट्स हैं। ये आप देख सकते हो अपराजिता के डबल अपराजिता है, ये जो इसका फ्लावर है बहुत ही बड़ा है, बहुत ही अच्छा है। प्राइस तो मैंने नहीं पूछा है, बस मैंने जल्दी जल्दी यहाँ से निकल रही थी तो एक बार ऐसे ही फ़ोन से कैप्चर्स कर लिया। ये रोज़ प्लांट है, जो देसी रोज़ होते हैं वो है। यहाँ पे कुछ स्नेक प्लांट है और भी बहुत सारे यहाँ पे प्लांट रखे हुए हैं। तो कुछ बड़े जो ज़मीन में लगेंगे वो वाले प्लांट्स भी हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखो ये बहुत सारे ऐसे प्लांट है, बट इनका मैंने रेट नहीं पूछा है। कुछ बड़े हैं, कुछ छोटे हैं, ज़्यादातर ज़मीन में लगने वाले हैं। उधर पीपल वगैरह, बड़ वगैरह भी हैं इनके पास। ये एलामेंडा है पिंक कलर के, यहाँ पे और भी बहुत सारे प्लांट है। तो आप देख सकते हो, विजिट करोगे अच्छे से तभी पता चलेगा। अगर आपको लेना है, यहाँ आसपास है तो ले सकती हैं। ये कनेर के प्लांट हैं।
और उधर आपको लिली के भी मिल जाएंगे, केले के भी मिल जाएंगे। तो ये देखो, ये बड़े बड़े बड़ हैं, पीपल हैं, और भी जो ज़मीन में लगते हैं वो वाले प्लांट हैं। तो गमले वाले तो इधर ही रखे हुए हैं। तो फ्रेंड्स, आपको थोड़ा सा नर्सरी का विजिट मैंने करवा दिया है। यहाँ पे ऐसे प्लांट है। बाकी एक साइड इन्होंने शेड लगा रखी है, यानी ग्रीन नेट लगा के उसके अंदर इंडोर प्लांट रखे हुए हैं। तो फ्रेंड्स, वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you.